दोस्तों, अगर आप अपनी Website के लिए होस्टिंग परचेज करना चाहते हैं लेकिन कंफ्यूज्ड है कि कौन सी कंपनी की होस्टिंग परचेज करें, godaddy की होस्टिंग परचेज करें या hostinger की होस्टिंग परचेज करें, तो ये वीडियो खास आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको godaddy vs hostinger की कंप्लीट कंपैरिजन करके बताने वाला हूं कि कौन सी कंपनी की होस्टिंग आपको परचेज करनी चाहिए। साथ ही इस वीडियो में मैं आपको चार ऐसे पॉइंट्स बताऊंगा जिसके बेसिस पे आप इजीली ये एनालाइज कर सकते हैं कि आपको कौन सी कंपनी की होस्टिंग परचेज करनी चाहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम है अशफाक, स्वागत है आप सभी का डिजिटल जर्नी Support के एक नए एपिसोड में। सो दोस्तों, यहाँ पे हमने hostinger इंडिया और godaddy इंडिया के वेबसाइट्स को ओपन कर लिया हुआ है। अब हम इसके होस्टिंग प्लान को कंपेयर कर लेते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि किसी एक कंपनी का किसी दूसरे कंपनी के प्रोडक्ट के साथ आप हंड्रेड बाई हंड्रेड कंपेयर नहीं कर सकते, क्योंकि godaddy अपने अकॉर्डिंग अपने फीचर्स को ऐड करती है अपनी सर्विसेज के अंदर, hostinger अपने अकॉर्डिंग अपने फीचर्स को ऐड करता है अपनी सर्विसेज के अंदर। तो आप ये सर्विस या फीचर्स के बेस पे किसी एक कंपनी के दूसरे कंपनी के प्रोडक्ट को कंपेयर नहीं कर सकते। आप प्राइसिंग को बिल्कुल कंपेयर कर सकते हैं कि किसी एक कंपनी के, जैसे कि मान लीजिए hostinger के ऊपर कोई होस्टिंग प्लान आपको तीन हज़ार रुपये में तीन साल के लिए मिल रहा है, ठीक है, तो सेम वही चीज़ आप godaddy के ऊपर चेक करेंगे कि godaddy के ऊपर तीन हज़ार रुपये में आपको क्या वही सर्विस मिल रही है, वही प्लान आपको मिल रहा है। अगर वो प्लान मिल रहा है तो आपको उसके अंदर क्या-क्या फीचर्स देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। इस तरीके से कंपैरिजन की जाती है, ना कि hostinger के ऊपर आपको सिंगल वेब होस्टिंग के अंदर ये ये सर्विसेज मिल रही हैं, ये ये फीचर्स मिल रहे हैं, तो godaddy के ऊपर भी आपको वही फीचर्स मिले। इस तरीके से कंपैरिजन नहीं की जाती है, ठीक है। तो अब हम godaddy के यहाँ पे होस्टिंग प्लान को ओपन कर लेते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे नॉर्मल होस्टिंग को चेक करेंगे। होस्टिंग के सेक्शन में आएंगे और यहाँ पे हम वेब होस्टिंग को ओपन कर लेंगे। अब हम इसको स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ नीचे आपको इसके बहुत सारे प्लान्स दिख रहे होंगे, जैसे कि स्टार्टर, इकोनॉमी, डिलक्स, अल्टीमेट। ये चार प्लान्स इन्होंने क्रिएट किया हुआ है बेसिक होस्टिंग के अंदर। सेम यही चीज़ हम hostinger के अंदर ओपन कर लेते हैं। तो hostinger के हम होस्टिंग के सेक्शन में आएंगे और यहाँ वेब होस्टिंग के ऊपर हम इस पर क्लिक करेंगे। ये स्मॉल एंड मीडियम साइज़ के वेबसाइट्स के लिए डिज़ाइन किया है ये होस्टिंग प्लान। यहाँ पे आपको तीन प्लान देखने को मिल रहे होंगे, single web hosting, premium web hosting और बिजनेस वेब होस्टिंग। अब हम इसके प्राइसिंग के अकॉर्डिंग इसके फीचर्स को कंपेयर करेंगे, ओके। तो यहाँ पे आपको hostinger के अंदर सिंगल वेब होस्टिंग में सिक्सटी नाइन रुपीज़ पर मंथ के अंदर क्या-क्या फीचर्स मिल रहे हैं। Single website, fifty G B S S D storage, दस हज़ार विजिटर के लिए ये मंथली एनफ है। एक ईमेल अकाउंट आपको मिल रहा है, हंड्रेड जी बी का बैंडविड्थ, इसके साथ आपको दो डेटाबेस मिल रहे हैं। सिक्योरिटी की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको एस एस एल बिल्कुल फ्री में मिल जाता है।
और इसके अलावा फ्री में आपको बोनसेस वगैरह, वीकली बैकअप अपडेट, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल रही हैं। इसके साथ आप वर्डप्रेस इजीली इसके ऊपर इंस्टॉल कर सकते हैं और अपनी Website को क्रिएट कर सकते हैं। सर्विसेज एंड सपोर्ट की अगर हम बात करें तो thirty days money back guarantee आपको मिल जाता है। इसके साथ ही आपको twenty four into seven support मिल जाता है। ओके, अब हम चलते हैं godaddy के ऊपर। तो godaddy के ऊपर जो स्टार्टर प्लान है इसकी प्राइसिंग है one one nine rupees per month. ये टर्म भी यहाँ पे लगा हुआ है। अगर आप थ्री ईयर के लिए इसको रजिस्टर करते हैं तब आपको फोर्टी परसेंट तक का सेविंग देखने को मिलेगा। इसमें आपको क्या-क्या फीचर्स मिलते हैं, पाँच सौ बारह एम बी का RAM, one website, unlimited bandwidth, thirty G B का स्टोरेज आपको मिलता है, सिंगल डेटाबेस आपको मिलता है और वन क्लिक वर्डप्रेस इंस्टॉलेशन आपको मिलती है। ठीक है, तो ये फीचर्स आपको मिल रहे हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे आप इसकी प्राइसिंग को कंपेयर करेंगे तो यहाँ पे godaddy का प्राइसिंग भी ज़्यादा है hostinger के मुकाबले और इसके अंदर आपको फीचर्स भी कम देखने को मिल रहे हैं। इस तरीके से कंपेयर किया जाता है एक कंपनी के प्लान को दूसरे कंपनी के प्लान के साथ। ठीक है, तो यहाँ पे ये चीज़ें तो आपने देख लिया कि प्राइसिंग भी godaddy के ऊपर ज़्यादा है और इसके अंदर फीचर्स भी आपको कम देखने को मिल रहे हैं। अब हम इसको बाय नाउ पे क्लिक करेंगे। ओके, और फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या होता है। बाय नाउ पे हमने यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे हमने सेलेक्ट कर लिया तीन साल के लिए, छत्तीस महीने के लिए। ओके, तो ये one nine nine rupees per month के हिसाब से यहाँ पे हमें मिल रहा है, जिसकी टोटल कॉस्ट हो रही है four thousand two hundred eighty four rupees. Okay, अब हम hostinger के अंदर आ जाते हैं और इसको हम ऐड टू कार्ट करते हैं। ओके, तो अब यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि जब आप अड़तालीस महीने के लिए मीन्स के आप चार साल के लिए इसको परचेज करेंगे तो ही ये आपको सिक्सटी नाइन रुपीज़ पर मंथ के हिसाब से मिलेगा। ओके, अगर आप इसको दो साल के लिए परचेज करते हैं तो ये आपको one nine nine rupees per month के ही हिसाब से मिलेगा। जैसे कि हम यहाँ पे इसको ट्वेंटी फोर मंथ्स यानी कि दो साल के लिए इसको रजिस्टर करते हैं। अब हम इसकी फाइनल प्राइसिंग देखते हैं तो इसकी फाइनल प्राइसिंग हो रही है अट्ठाईस सौ छप्पन रुपये। इसको भी हम दो साल के लिए करते हैं तो इसकी प्राइसिंग हो जा रही है तैंतीस सौ छत्तीस रुपये। मीन्स कि आपको यहाँ पे चार से पाँच सौ रुपये का डिफरेंस देखने को मिल रहा है। चार से पाँच सौ रुपये का आपको डिफरेंस भी देखने को मिल रहा है। साथ ही आपको hostinger के अंदर फ्री एसएसएल भी मिल जा रहा है, वहीं आपको godaddy के अंदर फ्री एसएसएल नहीं मिल रहा है। इसके अलावा hostinger के अंदर आपको और भी एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जा रहे हैं और भी एक्स्ट्रा आपको स्टोरेज मिल जा रही है, दो आपको डेटाबेस मिल जा रही है। वहीं godaddy के अंदर आपको बहुत ही लिमिटेड फीचर्स देखने को मिल रहे हैं। तो इस तरीके से आप एक कंपनी की प्लान को दूसरे कंपनी के प्लान के साथ कंपेयर कर सकते हैं। फिर आप जब फाइनल प्राइसिंग के ऊपर जाएंगे तो वहाँ जब आपको प्राइसिंग डिफरेंस दिखेगी तो फाइनली आप डिसाइड करना कि आपको कौन सी कंपनी के साथ परचेज करनी चाहिए, ठीक है। अब मैं आपको चार ऐसे मेजर पॉइंट्स बताऊंगा जिसके बेसिस पे आप ये इजीली डिफाइन कर सकते हैं कि आपको कौन सी कंपनी से वेब होस्टिंग परचेज करनी चाहिए और किस बेसिस पे आपको परचेज करनी चाहिए। सबसे पहले पॉइंट्स की अगर हम बात करें प्राइसिंग, तो प्राइसिंग के मामले में hostinger हमेशा विनर होता है, क्योंकि hostinger की प्राइसिंग godaddy से बहुत ही लो होती है। उसके बाद सेकंड पॉइंट की अगर हम बात करें परफॉर्मेंस के मामले में, तो परफॉर्मेंस के मामले में godaddy विनर हो जाता है, क्योंकि godaddy की वेब होस्टिंग का परफॉर्मेंस hostinger की वेब होस्टिंग की परफॉर्मेंस से बहुत ही ज़्यादा होता है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने हैं। थर्ड पॉइंट की अगर हम बात करें फीचर्स की, तो फीचर्स के मामले में ऑब्वियसली hostinger आपको ज़्यादा फीचर्स प्रोवाइड करता है, वहीं आपको godaddy बहुत ही लिमिटेड फीचर्स प्रोवाइड करता है। चौथे पॉइंट की अगर हम बात करें सपोर्ट की, तो सर्विस एंड सपोर्ट के मामले में godaddy हमेशा ही विनर रहा है, चाहे वो किसी भी कंपनी की कंपैरिजन आप उसको खड़ा कर दें, जैसे कि आपको bluehost, hostinger या और भी बहुत सारी कंपनीज हैं, किसी भी होस्टिंग सर्विस प्रोवाइडर कंपनी के कंपैरिजन में godaddy आपको सबसे बेस्ट सपोर्ट सर्विस प्रोवाइड करता है, क्योंकि आपको जैसे कि hostinger या bluehost के अंदर आपको ईमेल सपोर्ट का ऑप्शन मिलता है, लेकिन godaddy के अंदर आप ईमेल सपोर्ट का भी ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं, चैट भी कर सकते हैं सपोर्ट एग्जीक्यूटिव के साथ। इसके साथ साथ आपको कॉल पे भी सपोर्ट सर्विस प्रोवाइड की जाती है। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि अगर आपको इंग्लिश लैंग्वेज नहीं आती, आप इंडिया के अंदर रहते हैं, आपको बंगाली, तमिल, तेलुगु जो भी लैंग्वेज आपको आती है, हिंदी, उन सभी लैंग्वेजेस में आप कांटेक्ट कर सकते हैं और अपनी लोकल लैंग्वेज में आप अपनी इश्यूज़ को रिजॉल्व करवा सकते हैं। तो ये सारे पॉइंट्स हैं, इन सारे पॉइंट्स के बेसिस पे आप ये खुद से एनालाइज कर सकते हैं कि आपके लिए क्या महत्वपूर्ण है। आप प्राइसिंग को ध्यान में रख के अपनी होस्टिंग परचेज करना चाहते हैं, परफॉर्मेंस को ध्यान में रखते हुए आपको ज़्यादा फीचर्स चाहिए तो आप hostinger ले सकते हैं, आपको सपोर्ट सर्विस बेहतर चाहिए तो आप godaddy की तरफ जा सकते हैं, परफॉर्मेंस आपको बेहतर चाहिए तो आप godaddy की तरफ जा सकते हैं। तो इन सभी पॉइंट्स को आप एनालाइज करने के बाद ही डिसाइड करें कि आपको कौन सी कंपनी से अपनी वेब होस्टिंग परचेज करनी चाहिए। दोनों कंपनीज का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप godaddy की वेब होस्टिंग परचेज करना चाहते हैं तो भी आप लिंक पे क्लिक करके अपनी godaddy की होस्टिंग परचेज कर सकते हैं। इसके साथ ही आपको hostinger की अगर होस्टिंग परचेज करनी है तो उसका लिंक भी हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जिसके ऊपर आपको कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स भी मिल जाएंगे। मीन्स कि आपको टेन परसेंट से लेकर के फिफ्टीन परसेंट तक का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। ओके, तो आई होप कि अब आपने समझ लिया होगा कि आपको godaddy की होस्टिंग परचेज़ करनी चाहिए या आपको hostinger की होस्टिंग परचेज़ करनी चाहिए। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी नीचे हमें comment करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें। साथ ही अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब के साथ साथ नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए ताकि फ्यूचर में आपको इसी तरीके की कंटेंट मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ। जय हिंद।